हर महादेव मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel वैभवन। मेरे चमत्कारी उपाय, ज्योतिष, वास्तु, तंत्र मंत्र, दैनिक राशिफल, व्रत त्योहार, वैदिक पूजा पाठ के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही घंटी के निशान को भी दबाएं, जिससे कोई भी उपाय आपसे मिस ना हो जाए। परेशान बिल्कुल भी ना हो, जीवन में यदि समस्याएं हैं तो शास्त्रों में उसका समाधान भी है। नमस्कार, मैं हूं vaibhava nath sharma और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे 17 अक्टूबर के पंचांग राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2078 मास चल रहा है आश्विन का, तिथि शुक्ल पक्ष की द्वादशी की तिथि है, रविवार का दिन है। नक्षत्र है शतभिषा, योग है वृद्धि और करण है बालव। और व्रत पर्व और त्यौहार की बात करते हैं तो प्रदोष व्रत आज मनाया जा रहा है। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए संपत्ति से जुड़े हुए वाद विवाद का आज कुछ ना कुछ रास्ता निकल सकता है। परिवार का माहौल अच्छा रहेगा। गृहस्थ जीवन में जो परेशानियां चल रही थीं, जो वाद विवाद चल रहा था, उसका निराकरण किसी अनुभवी व्यक्ति के हस्तक्षेप के बाद ही हो पाएगा। ओम श्री प्रतय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। तनाव लेने से आपको बचना चाहिए। वृषभ राशि, वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए कठिन परिश्रम से कार्यों में सफलता मिलेगी। ओम सच्चिदानंद विग्रहाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। भाई बंधु के साथ वाद विवाद करने से आपको बचना चाहिए। मिथुन राशि, मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्यभार की अधिकता रहेगी। आज का दिन भागदौड़ में बीतेगा। ओम समस्त जगदाधराय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। मांसाहार और मद्यपान के सेवन तथा प्रयोग से आपको बचना चाहिए। कर्क राशि, कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए व्यापार से संबंधित किसी यात्रा पर जाने के योग दिखते हैं। ओम समायताय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। क्रोध करने से आपको बचना होगा। सिंह राशि, सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए प्रॉपर्टी और शेयर बाजार में निवेश आपके लिए लाभदायी सिद्ध होगा। ओम सर्वतनयाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। किसी को रुपए पैसे उधार देने से आपको बचना चाहिए। कन्या राशि, कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए आनंद, प्रमोद और मनोरंजक प्रवृत्तियां आज दिन भर चलती रहने वाली हैं। ओम सर्वप्रियाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करिए। वाहन का प्रयोग बहुत सावधानी से करिए। तुला राशि, तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए व्यापार विस्तार की योजनाएं इस दौरान आप बना सकते हैं। नई योजनाएं और नई विचारधारा की नवीनता से व्यापार प्रगति की दिशा में आगे बढ़ेगा। ओम सर्वसिद्धि प्रदाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। धैर्य किसी भी स्थिति में आप न खोएं। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए आकस्मिक प्रवास की संभावना बनती है। खान पान पर विशेष ध्यान रखना होगा। ओम सर्वसिद्धि प्रदायकाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। घर आए हुए व्यक्ति को आप खाली हाथ विदा न करें। धनुराशि, धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए कारोबार में धन लाभ की स्थिति रहेगी। परिवार का माहौल अच्छा रहेगा और मित्रों के साथ, परिवार के साथ आनंद प्रमोद में, मनोरंजन में आज दिन बीते, ऐसी स्थिति आपके लिए बन रही है। ओम सर्वात्मकाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। मांसाहार के सेवन तथा प्रयोग से आपको बचना चाहिए। मकर राशि, मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए व्यावसायिक गतिविधियों में सफलता मिलने से धन लाभ की स्थिति रहेगी। ओम सामघोष प्रियाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। बड़े बुजुर्गों का दिल दुखाने से आपको बचना चाहिए।
कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्यों में सफलता मिलने से धन लाभ की स्थिति रहेगी और आर्थिक पक्ष मजबूत होगा। परिवार का माहौल अच्छा रहेगा और परिजनों का भरपूर सहयोग आपको अपने हर काम में मिलेगा। ओम सिद्धार्जित पादाम्बुजाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। वाणी पर नियंत्रण किसी भी स्थिति में आप न खोएं। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्यभार की अधिकता रहेगी। आज का दिन बहुत ज्यादा भागदौड़ में बीतने वाला है। ओम सर्वसिद्धिदायकाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और धन का व्यय करने से आपको बचना चाहिए। तो दोस्तों ये तो बात रही आज के 12 राशि की। हम लोगों ने जाना कि ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय की, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि अपने दुश्मन से मुकदमा जीतने का बहुत ही अचूक टोटका आज मैं आपको बताने जा रहा हूं। कैसा भी मुकदमा हो, इन टोटकों को करने से जीत आपकी ही होती है। तो शत्रुओं पर विजय कैसे प्राप्त हो, कोर्ट कचहरी के मामलों में आप विजय कैसे हासिल करें, अक्सर ये लोग क्वेश्चन हम लोगों से करते हैं, तो इस बारे में आज हम लोग उपाय जानेंगे। <clears throat> यदि किसी कारणवश आप या आपके परिवार का कोई सदस्य, आपका कोई रिश्तेदार, मित्र किसी मामले के तहत कोर्ट कचहरी के चक्कर में फंस चुके हों और हर संभव प्रयास के बावजूद भी सफलता नहीं मिल पा रही हो, किसी भी तरीके से आपको हार का अब डर सताने लग गया हो और आप उसके चलते जो है उच्च अदालत में ले जा करके अपने जीत में आप अपनी हार को बदलना चाहते हो, तो छोटे-छोटे बहुत ही रामबाण उपाय मैं आपको बताने जा रहा हूं, जिन टोटकों की सहायता से जल्द ही कोर्ट कचहरी के मामलों से आप बाहर निकल सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि निचली अदालत में, निचली कोर्ट में हमारे विरुद्ध फैसला चला जाता है, हम वहाँ हार जाते हैं, फिर हम ऊपर की अदालतों में दरवाज़ा खटखटाते हैं, ऊपर की अदालतों में हम पैरवी करते हैं। तो अगर ऐसी स्थिति भी आपके साथ हुई है, आप एक आध मामला हार चुके हैं और दोबारा आप सुनवाई कराना चाहते हैं, तो आपको क्या उपाय करके जाना चाहिए। और पहले शुरू से ही अगर आप चाहते हैं कि आपकी विजय प्राप्ति हो, जीत सुनिश्चित करना चाहते हैं, तो इन उपायों को आपको ज़रूर करना चाहिए। जब भी आप कोर्ट कचहरी जाएं और ख़ासतौर पर मामले की सुनवाई के लिए जाएं, तो आपको ध्यान रखना होगा कि गहरे रंग के कपड़े पहन करके ही आपको जाना चाहिए। इससे मंगल प्रभावी होता है और आपकी विजय की संभावना बढ़ती है। दूसरा उपाय यह कि जब आप सुनवाई के लिए घर से निकलते हो तो अपने साथ एक मुट्ठी भर सफ़ेद चावल, बिना टूटे हुए चावल लेकर के जाएं और उन्हें कोर्ट कचहरी में जिस कक्ष में सुनवाई हो रही हो वहां दाहिनी तरफ आप उसको फेंक दें। ध्यान रखें, ऐसा करते समय कोई व्यक्ति आपको देखे नहीं, निश्चय ही आपकी विजय होगी। इस टोटके को करने से बहुत अच्छा फायदा फिर आपको मिलने लगता है, परिस्थितियां आपके पक्ष में बन जाती हैं। दूसरा उपाय ये कि अगर आप सारी उम्मीदें हार चुके हो, आप हिम्मत हार चुके हो, आपका धैर्य जवाब दे गया हो, गवाह के मुकरने की आशंका हो अथवा अपने वकील की योग्यता संदिग्ध लगे, तो कचहरी जाते समय अपने साथ एक हत्था जोड़ी लेकर के जाएं। हत्था जोड़ी में थोड़ा सा सिंदूर लगा करके अपने साथ रख करके जाएं या सिंदूर की डिब्बी में हत्था जोड़ी रख करके अपने साथ लेकर के जाइए। आपको भी साहस मिलेगा और आपके हारे हुए मुकदमे को जीतने की बाजी जो है वहीं से पलटने लग जाएगी। <clears throat> तीसरा उपाय ये है कि एक पीला नींबू लें और उसको उसके चारों कोने पर चार लौंग आप गाड़ दें, एक एक लौंग उसके चारों कोने पर आप गाड़ दीजिए। अपने कुल देवता, इष्ट देवता से मुकदमे में सफलता के लिए प्रार्थना करें तथा उस नींबू को कचहरी जाते समय अपने साथ आप हमेशा रखिए तो आपको फायदा अवश्य मिलेगा। चौथा उपाय ये कि मंगलवार, गुरुवार या अमावस्या के दिन बिना टूटा हुआ भोजपत्र खरीद करके लाएं। फिर जिस व्यक्ति से आपका मुकदमा चल रहा हो उसका नाम एक अनार की लकड़ी के द्वारा लाल चंदन की स्याही से, अनार की लकड़ी की कलम बना करके लाल चंदन की स्याही का प्रयोग करके उस पर आपको भोजपत्र पर अपने शत्रु का नाम लिखना है और उसको एक नई शहद की शीशी में रोल करके जिस टुकड़े पर आपने नाम लिखा था उस टुकड़े को उसमें डुबा करके रख देना है। इस टोटके से शत्रु का हृदय परिवर्तन हो जाएगा और वह मुकदमा वापस लेगा या आपसे सुलह करने के लिए प्रयास करने लगेगा। पांचवा उपाय यह है कि जब आप न्यायालय जाएं तो उससे पहले घर में पूजा स्थल पर चार गोमती चक्र स्थापित करके जाएं, यानी रख करके उनकी पूजा करके जाएं और न्यायालय से आने के बाद जब न्यायालय जाने लगे तो उन गोमती चक्रों को अपने दाहिनी जेब में रख करके लेकर के जाएं और आप देखेंगे कि फैसला आपके हक में होगा और विजय की प्राप्ति होगी। और जब आप न्यायालय से वापस आ जाएं, कोर्ट कचहरी से जब भी हर दिन की सुनवाई के बाद आप घर वापस आएं तो उन गोमती चक्रों को निकाल करके भगवान के चरणों में ही आपको रखना है, उसको ऐसे वैसे आप कहीं रख करके भूलिए मत। छठा उपाय यह कि किसी मुकदमे में विजय के लिए आप लाल या सिंदूरी रंग के सात या पांच रत्ती का मूंगा रत्न तिकोना आकृति की आ, का जो है तिकोना आकृति में ट्रायंगुलर जो है, जैसे मैंने पहन रखा है, मेरा कोई कैसा केस वेस नहीं है, वो मैंने अपने मंगल के लिए पहना है। तो इसको जो है सोने में बनवा करके पहनने से जो है मंगल मजबूत होता है। तो इससे किसी भी तरीके का कोर्ट कचहरी वगैरह का कोई कोई एक संदेह नहीं रहता और अगर होता भी है तो उसमें विजय आपकी होती है, ऐसा हमारे शास्त्रों का मत है। और सिर्फ इस मूंगे को धारण करने से सिर्फ कोर्ट कचहरी का मामला नहीं है, हर तरह के काम में आपको बहुत अच्छी सुविधा इसको मिलती है। इसको अगर आप धारण करेंगे तो आपको फ़ायदा ज़रूर मिलता है। मूंगे को आपको अनामक अनामिका उंगली में धारण करना चाहिए, ये बहुत ही चमत्कारी प्रयोग माना जाता है। इसके अलावा दो मंत्र भी मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इन मंत्रों का भी आप प्रयोग करके लाभ ले सकते हैं कोर्ट कचहरी के मामलों में अपने शत्रुओं पर विजय प्राप्त करने के लिए। यदि किसी व्यक्ति का मुकदमा बहुत लंबे समय से चल रहा हो, बहुत लंबे समय से अटका हुआ हो, उसकी तारीख ना आ रही हो, उसमें कोई कार्यवाही आगे ना बढ़ पा रही हो, तो ऐसे में ये दोनों मंत्र आपको यहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिलेंगे। पहला मंत्र है ओम क्रांग क्रांग क्राम धूम्रसारी बदाक्षम विजयति जयति ओम स्वाहा। इस मंत्र का जाप आपको रोज नियम से 108 बार करना चाहिए। अगर रोज नियम से 108 बार करेंगे, अभी कैसे इन मंत्रों को सिद्ध करना है, एक बार सिद्ध करने के बाद रोज नियम से 108 बार कम से कम करना है, वो मैं आपको इसकी साधना का भी पूरा तरीका बताऊंगा। तो इस मंत्र का प्रयोग करने से आपके विजय के लिए आपके मुकदमे में पहले तो गति आती है और फिर विजय के योग बनने लगते हैं। दूसरा जो मंत्र है वह है हे चक्रधर, हे चक्रपाणि, हे चक्रायुधधारी नमो नमः। इस मंत्र का जाप करने से भी आपके स्थिर मुकदमे में जिसमें कोई गति ना हो, कोई आ, बात आगे ना बढ़ रही हो, उसमें फिर धीरे धीरे गति आने लगती है और मुकदमा आपके पक्ष में सुलझने लगता है। तो इन दोनों मंत्रों को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पा सकते हैं। इन दोनों मंत्रों को कैसे सिद्ध करना और सिद्ध करने के बाद रोज आपको नियम से कैसे 108 बार जाप करना है वो भी समझ लीजिए। इन दोनों मंत्रों में से किसी भी एक को आपको चयन करना है जो आपको आसान लगे। अगर आप कर सकते हो, सामर्थ्य हो तो दोनों का दोनों कर सकते हैं, लेकिन मेरा ये मानना है कि किसी भी एक मंत्र पर विश्वास रख के श्रद्धा के साथ पूरे एक मंत्र पर पूरी ऊर्जा के साथ आप लगेंगे, पूरी साधना तपस्या किसी एक मंत्र की करेंगे तो वो जल्दी सिद्ध होता है। तो करना यह है कि इनमें से किसी भी एक मंत्र का चयन करके पहली दिन जब भी आप जिस भी दिन इनका जाप करना चाहते हैं, जब शुरुआत करना चाहते हैं, तो उस दिन आपको किसी शुभ मुहूर्त में ग्यारह हजार बार मंत्र का जाप कर लेना चाहिए। फिर रोज नियम से 108 बार आप इनका जाप करते रहेंगे तो आपको फ़ायदा अवश्य मिलेगा। सुनवाई वाले दिन घर से निकलने से पहले कोर्ट में जाकर के जिस भी आपके कक्ष में हियरिंग है, सुनवाई है, वहां बैठ करके 11 बार मन ही मन इस मंत्र का जाप कर लें। मुकदमे में जीत निश्चित होगी। जो मुकदमा शांत पड़ गया था, शिथिल था, स्थिर था, उसमें कोई ना कोई गति आएगी और वह धीरे धीरे आपके लिए आपके पक्ष में सुलझने की तरफ बढ़ जाएगा। तो पहले बार जब आप इसकी साधना करेंगे तो 11,000 बार आपको इस मंत्र का जाप करना है, इन दोनों में से किसी भी एक मंत्र का चयन करके उसके बाद रोज नियम से आपको 108 बार करना है। और जब भी आपकी कोर्ट में सुनवाई हो तो वहां बैठ करके मन ही मन 11 बार जिस मंत्र की आप साधना कर रहे थे उसका ध्यान कर लीजिए और प्रार्थना करिए कि मामला आपके पक्ष में सुलझे। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि शास्त्र से जुड़ी हुई बातें, ज्ञान की बातें जो आपको हमारे YouTube channel से प्राप्त होती हैं वो निश्चित ही पसंद आती होंगी। आप सभी से बार बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर करें। और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो। मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। नमो नारायण।
नमस्कार मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel वैभवन। आपसे आग्रह और निवेदन है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे इस चैनल पर हर दिन मेरे नए उपाय के वीडियोस डाले जाते हैं। उनके टाइमली अपडेट के लिए घंटी के निशान को भी दबाएं, जिससे कोई भी उपाय या शास्त्रीय जानकारी आपसे छूट ना जाए। धन्यवाद।
तो यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूँ, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें।
Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।